नवश्कार दर्शकू, मैं आरेश्वक्मत्री आप चपका स्वागत करता हूँ दर्शकू, आज हम बात करेंगे पांच ऐसी रासियों के बारे में जिसका समय मई 2023 से 2024 तक का गोल्डन टाइम रहने वाला है तो आईए जानते हैं, सबसे पहले यह समझिये कि यह फलादेश शंद रासी पर आधारित है, नाम रासी के आधार पर भी जान सकते हैं और लगन रासी के आधार पर भी जान सकते हैं। सबसे जो नंबर वन की रासी है, जिसका समय बहुती सांदार रहने बाला है, वो है कुम्भरासी। कुम्भरासी में सनी का गोचर है, और सनी 39 मार्च 2025 तक रहने बाले हैं। कुम्भरासी बालों की सनी की साढ़े साती भी चल रही है, और सनी की साढ़े साती का ये दूसरा चलन चल रहा है। सनी जब अपनी प्रिय रासी कुम्भ रासी में गोचर करते हैं, कुम्भ रासी मूल त्रिकोर की रासी है, और कुम्भ रासी को सनी अपनी प्रिय रासी भी मानते हैं, सनी जिस भाव में गोचर करते हैं, उस भाव के फलों में ब्रधी करने का काम करते हैं, और जिस भाव को द देखते हैं, वहाँ पर भी लाब पहुंचाने का काम करते हैं। सनी न्याय पूर्व ग्रह हैं, न्याय करते हैं, यदि आपकी कर्म अच्छे हैं, तो अच्छे फल देने का काम करते हैं, और यदि आपकी कर्म खराब हैं, तो फिर ये डंड देने का भी काम करते हैं। लेकिन अभी कुम्ब रासी बालों के लिए ये बहुती सांदार इस्तिती बनी हुई है तोकि स्वयम की रासी पर ये गोचर कर रहे हैं, केंद्र भाव में गोचर कर रहे हैं और पंच महापुरुस में से एक राजयोग भी बना रहे हैं, ससनामक राजयोग। यह राजयोग मांच सम्मान दिलाता है, धन दिलाता है, वैभो दिलाता है, ख्याती दिलाता है, प्रसिद्धी दिलाता है और आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने का भी काम करता है। इस कारण से कुम्ब रासी बालों के लिए किसी भी चीज की ऐसी कोई कमी नहीं रहेगी सनी यहाँ पर परिपून रोप से फल देने का काम करेंगे तो सनी आपके लगण भाव में गोचर कर रहे है 39 मार्च 2025 तक इस कारण से स्वासत आपका बहुत अच्छा रहेगा confidence भी आपका बना रहेगा सनी राहू के नक्षतर में गोचर कर रहे है इस कारण से राहू और जादा बलवान हो चुका है और सनी भी बलवान हो चुके है दोनों ही ग्रह बलवान इस्थिती में गोचर कर रहे है और सनी की तीसरी द्रष्टी राहू के उपर भी पल रही है इस कारण से राहू और अच्छे फल देने का काम करेंगे क्योंकि राहू का गोचा तीसरे भाव में बहुत अच्छा माना जाता है और छटे भाव में भी बहुत अच्छा माना जाता है इसके बाद दसम भाव में अच्छा माना जाता है इन तीन भावों में राहू बहुत अच्छे पढ़ाम देने का काम करते हैं, तो राहू तीसरे भाव में बहुत अच्छे पढ़ाम देने का काम करेंगे, बल पराक्रम में ब्रद्धी करने का काम करेंगे, साथ यदि आप कमनीकेशन के छित्रों में काम कर रहे हैं, तो जब शेत्र में लाब पहुचाने का काम यहाँ पर राहू करने वाले हैं। वही सनी की सब्तम द्रश्टी सब्तम भाव में पढ़ेगी, तो दैने काय में ब्रधी करने का काम करेंगे, पार्टनर सिप में भी लाब देने का काम करेंगे, लेकिन वैवाहिक जीवन में हलकी फुलकी समस्याएं भी देने का काम करेंगे. सनी की दसम द्रश्टी आपके कैरियर के भाव में पढ़ेगी, कारशित्र के भाव में पढ़ेगी, इस कारण से कैरियर आपको बहुत अच्छा रहेगा, नौकरी में तरक्की मिलेगी, ब्यापान में ब्रधी करने का काम करेंगे, और ब्यावसाय में भी कही ने कही जो है, ब बहुत अच्छे पढ़ाम देते हैं, इनकी पंचम दरश्टी आपके सप्तम भाव में पढ़ रही है, विवाह भाव में पढ़ रही है, इस कारण से जिन लोगों का विवाह नहीं हो रहा था, विवाह का योग बनेगा, वैवाह जीवन उनका बढ़िया रहेगा, दैने का आ वही इनकी नबम दरश्टी की बात करें, तो लाव भाव में राहू की नबम दरश्टी पढ़ेगी, लाव भाव में लाव देने का काम करेंगे, आयमें ब्रधी करने का काम करेंगे, और धन के स्रोत भी पैदा करने का काम करेंगी, राहू यहाँ पर 30 अक्तूबर 2023 तक रह जाती है और राहू के साथ यहां पर गुरू बैठे हुए है तो यहां पर थोड़ा सा भाईयों पर बन मुटाव की स्थिति जो है बन सकती है 30 अक्टूबर तक विसे इस रुप से थोड़ा सा यहां पर ध्यान देने की आपको ज़रूत रहेगे प्रेम बिवाह का योग भी यहां पर गुरू करने वाले हैं तो इस स्थिति यहां पर गुरू के भी आपके लिए बहुत ही सांदार है इसके बाद दूसरे नंबर की रासी है वो है धनू रासी धनू रासी में हम देखे तो बहुत अच्छी स्थिति यहां पर धनू रासी वालों के लिए भी बन रही है जो कि सनी राहू ये दोनों ही ग्रह जबर्दस सलाब देने का काम करेंगे और सनी आपके कुंडली के अनुचार से 9, 10 और 11 तीसरे भाव में गोचर करने वाले हैं क्योंकि 11 नंबर की रासी में सनी गोचर कर रहे हैं तीसरे भाव में सनी का गोचर बहुत अच्छा माना जाता है वही जो है राहू और गुरू आपके पंचम भाव में गोचर करने वाले हैं और पंचम भाव जो होता है ये होता है आपके सिक्षा का संतान का प्रेम विबाह का और financial इस्तिती कभी ये पंचंभाव ही मारा जाता है तो यहाँ पर राहू भी अच्छे पढ़ाम देने का काम करते हैं और गुरु यहाँ पर जो है कारक माने जाते हैं संतान कारक माने जाते हैं इस कारण से राहू और गुरु दोनों ही आपको जबरजस लाब देने का काम करेंगे, तीसरे भाव का सनी, बहुत अच्छे पढ़ाम देने का काम करता है, यदि आप इंजिंडिंग फिल्ड में है, IT सेक्टर में है, साफ्ट्वेर इंजिंडिंग छेतर में है, या फिर जो है, आप सोशल मीडिया से जुड़े हुए है, या नेटवर्किंग से जुड़े हुए है, या ट्रांस्पोर्ट से जुड़े हुए है, इन सभी छेतर में लाब पहुचाने का काम सनी करने वाले है, यदि आप कारखाना का काम करते हैं, कारखाना से जुड़े हुए, या कोई multinational company से जुड़े हुए है, तो भी यहाँ पर सन इस समय गोचर कर रहे हैं और राहू को देख भी रहे हैं इस कारण से दोनों ही क्रह जबर्दस लाब देने का काम करेंगे वही राहू आपके पंचम भाव में बैट करके सेयर मार्केट, ट्रेडिंग, स्टॉक मार्केट, जुवा, लोटेज, सट्टा इन समय छेत्रों से बड़ा धन लाब देने का काम करते हैं वही गुरु भी पंचम भाव में जब भोचर करते हैं तो यहाँ पर जो है फाइनेंसल इस्तिती को मजबूत बनाने का काम करते हैं तो यह दोनों ही क्रह आपको जबर्दस लाब देने का काम करेंगे सिख्ष आपकी बहुत अच्छी रहेगी संतान के योग बनेगे प्रेम विवाह में सफलता मिलेगी वही इनकी पांचमी दरश्टी आपके भाग भाव में पड़ेगी तो भाग में प्रबलता देखने को मिलेगी भाग का साथ मिलेगा किस्मत बदनने का काम करेंगे पिता धन के शोड़े पिताध करने का काम करेंगे नबम द्ऱश्टी गुरु और राहु की आपकी घनुरासी में पड़ेगी तो धनुरासी में गुरु की द्रश्टी बहुत अच्छी मानी जाएगी, स्वास्त आपका बहुत अच्छा रहेगा, कॉन्फिडेंस आपका बहुत अच्छा रहेगा, आर्थिक ग्रोथ देखने को मिलेगी, लेकिन राहू की द्रश्टी यहाँ पर थोड़ा सा भ्रमित करने का काम करेगी, यहाँ पर आप डिसीजन लेने में थोड़ी आपको समस्याए हो सकती है, तो सोच विचार करके आपको डिसीजन लेना है, कोई भी बड़ा काम यदि आप कर रहे हैं, तो पहले आप दूसरों का सलाह जरूर ले, उस पर विचार करें, उसके बात करें, नहीं तो यहाँ पर कन्फ्यूजन भी पैदा करने का काम राहू करेंगे, तो राहू, सनी और गुरू, धनू रासी वालों को जबर्जस लाब देने का काम करेंगे, यहाँ पर यह समझेए, इसके बाद यहीं हम तीसरे नंबर की रासी की बात करें, तो तीसरे नंबर की जो रासी है, वो है सिंग रासी, सिंग रासी में भी सनी जो है, सस नामक राजयोग बनाने का काम करेंगे, और गुरू भी कही ने कहीं जबर्जस लाब देने का काम करेंगे, अब सिंग रासी क अनुचार से दी हम बात करें, तो जो सनी है, वो आपके सप्टम भाव में गोचर करने वाले हैं, सप्टम भाव में अपनी स्वयम की रासी, ग्यारा नंबर की रासी में गोचर करेंगे, यहाँ पर सस्नामक राजयोग बनेगा, पंच महापुरुष में से एक राजयोग, सस् र dall करने वाले क्योंकि गुरु यहाँ पर कारक माने जाते हैं और राहू भी यहाँ पर जवर्दस जेने का काम करता है तो सानी पार्टनरिश्यप में आपको लगनभाव को देखेगा वहएवाहिग जीवन को इस्तिति रह सकती है लेकिन गुरू की दृष्टी यहां पर रहेगी तो स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा, confidence आपका बहुत अच्छा रहेगा, नए काड़ों की प्रती जो है आपका विश्वास बढ़ेगा और सफलताएं भी आपको देखने को मिलेगी, गुरू और राहू दोनों ही जो है सब्तम दृष्टी से तीसरे भाव को देखेंगे, बल पराक्रम में ब्रद्धी करने का काम करेंगे, कमनीकेशन के छित्रों में लाब पहुँचाने का काम, और यात्राएं से सम्मंधित, यदि आप कोई कार कर रहे हैं या यात्रा कर रहे हैं तो उसमें धनल आप भी देने का काम करेंगे, तो ये भी इस्तिति यहाँ पर बहुत अच्छी है, लाहू और गुरू की दोनों की दृष्टी आपके पंचम भाव में पड़ेगी, नवम दरष्टी, इस कारण से यहाँ पर जो है, सिक्षा के लिए अच्छे योग बनेगे, उच्छे सिक्षा के लिए आप बिदेश जा सकते हैं, या आप जन्मिस्तान में ही रहे करके उच्चे सच्छा प्राप्त कर सकते हैं, संतान के योग बनेंगे, फ्रेम बिवाह के योग बनेंगे और फाइनेंसल इस्तिती भी आपके बहुत मजबूत रहने वाली हैं, तो सिंग रासी वालों के लिए भी बहुत ही सांदार समय है, क आपके आर्थिक स्तिती को मजबूत बनाने का काम करेगा, क्योंकि सस नामक राजयोग में सनी कोचर कर रहे हैं, तो राजयोग का लाब आपको जरूर देखने को मिलेगा, इसके बाद यदि हम बात करें, तो चौथे नंबर की जो रासी है, वो आपकी मिथुन रासी है, मि राहू और गुरू दोनों ही जबर्दस लाब देने का काम करेंगे, मिथुन, करक, सिंग, कन्या, तुला, ब्रशिक, धनू, मकर, कुम्ब, भाग भाव में आपके सनी गोचर करेंगे, और सनी 29 मार्च 2025 तक जो है, आपके भाग भाव में ही गोचर करने बाले हैं, जो की पर जबर्दस लाब देने का काम करेंगे, तो दोनों ही करें जो है, अच्छी स्थिति में यहाँ पर रहने वाले हैं, और सनी भी आपको लाब देने का काम करेंगे, सनी आपके भाग में ब्रद्धी करने का काम करेंगे, जो काम आपके डिले हो रहते, विलंब से काम हो रह रुक करके काम हो रहे थे, अठक रहे थे, काम बन नहीं पा रहे थे, तो सनि आपके कारों को बनाने का काम करेंगे, भाग को बदलने का काम करेंगे, और यह बहुत अच्छी स्थिती है, कि 29 मार् terce 2025 सनि जो है, आपके भाद भाव में गुचर करेंगे तो भाद को बदलने का काम करेंगे वही यदि हम बात करें गुरू और राहू की तो राहू और गुरू दोनों ही ग्रहें लाभ भाव में बहुत अच्छे परणाम देने का काम करते हैं बहुत अच्छी स्थिति यहां पर बन जाती है, क्योंकि ये लाब का भाव है, ये आय का भाव है, तो आय में ब्रधी करने का काम करेंगे, लाब देने का काम करेंगे, धन के श्रोत पैदा करने का काम करेंगे, और आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने का काम करेंगे, नौक पाचमी द्रश्टी और राहू की पाचमी द्रश्टी दोनों ग्रह की एक समान द्रश्टी होती है इस कारण से देखा जाया तो यात्रा के योग बनेगे धार्मिक यात्राओं के योग बनेगे बल पराक्तर में ब्रद्धी करने का काम भाई बेहनों के संबंधों की बात करे तो मधोर रहेंगे अच्छे इस्तिती यहाँ पर नजार आ रही है। तो मिथोन रासी बालों के लिए भी यह बहुत ही सांदार समय है और लाब आप उठा सकते हैं। क्योंकि सनी आपके लाब भाव में गोचर करेंगे और लाब भाव में सनी बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। यहाँ पर सनी जो है 11 नंबर की रासी कुम्बरासी में गोचर करेंगे और मेस रासी में राहू और गुरू दोनों ही गोचर करने वाले हैं। क्योंकि राहू जब लगन भाव में गोचर करता है तो थोड़ा भ्रमित करने का काम करता है। अहंकार को बढ़ाने का काम करता है चिड़चिड़ापन और गुस्ता भी यहाँ पर पैदा करने का काम करेगा। डिसीजन लेने में थोड़ी समस्या है जरूर होगी लेकिन यदि आपने सही डिसीजन ले लिया तो जब अरजस्त लाव आपको मिल सकता है ऐसी शंभावनाए है। और राहू यहाँ पर 30 अक्टूबर 2023 तक रहेंगे उसके बाद 12 भाव में चले जाएंगे तो मेंस रासी बालों के लिए फिर बहुत ही सांदार इस्तिती बन जाएगी। क्योंकि गुरू यहाँ पर अकेले हो जाएंगे और पूर्ण रूप से फल देने का काम करेंगे। आपकी सिक्षा बहुत अच्छी रहेगी। संतान की इस्तिती भी बहुत अच्छी रहेगी। फाइनेंसर इस्तिती भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। प्रेम विवाय में सफलता भी देखने को मिलेगी। जिन लोग का विवाय नहीं हो रहा था विवाय का योग बनेगा विवाय जीवन बढ़िया रहेगा और दैनेकाय में ब्रद्धी भी करने का काम करेंगे और गुरू की जो नवम द्रश्टी है वो आपकी पढ़ेगी भाग भाव में तो भाग में भी ब्रद्धी करने का काम क करने वाले तो गुरू के इस्तिती जो है यहां पर ही बहुत ही सांदार रहने वाली है तो इस कारण से गुरू भी आपको जबरजस्त लाब देने का काम करेगा लेकिन जब तक राहू रहेगा थोड़ा सा भ्रमित रहेंगे डिसीजन लेने में थोड़ी समख्याएं आएंग तो जबरजस्त लाब देने का काम करेंगे और सनी वैसे ही मेश रासी बालों के लिए बहुत अच्छे है सांदार है और जबरजस्त लाब देने का काम करेंगे दर्सको ये पांच रासियां थी जो की बहुती सांदार रेजल्ट देने वाली है यदि आपकी कुंडली में ग आज वसे तना ही धन्यवाद